Hi friends, welcome to Mydvija. Breastfeeding time duration, exactly कितनी देर के लिए दूध पिलाना है, क्या मैटर ऑफ कंसर्न है कि मेरा बच्चा सडनली अभी कम टाइम के लिए दूध पीता है? ये क्वेश्चन मुझे पिछले पाँच दिनों में इतने मदर्स ने काउंसलिंग में पूछा है जिसका कोई लिमिट नहीं है। तो हम लोग breastfeeding duration कैसे हो सकता है उसके बारे में ऑलरेडी एक वीडियो कर चुके हैं, जो वीडियो में यहाँ पे लिंक करी हूँ। आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे breastfeeding time duration, क्या वो चेंज हो सकता है, क्या अगर वो चेंज हो रहा है तो क्या इसमें आप लोगों को कंसर्न होने वाली कोई बात है, क्या ऐसी चीज़ें हैं जो आप लोगों को ऑब्जर्व करनी चाहिए ताकि आप लोग बहुत ज़्यादा पीसफुल हो जाओ। बच्चा ज़्यादा देर के लिए दूध पिए तो भी, बच्चा कम देर के लिए दूध पिए तो भी। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहले हम लोग जानते हैं एग्जैक्टली टाइमलाइन कैसे होता है। यूजुअली आप लोग किसी भी डॉक्टर के पास जाओ जो आपके छोटे बच्चे को देख रहा है, आपका पीडियाट्रिशियन है, आपका गायनाक है, तो आपको सबसे पहला चीज़ बोलेंगे कि देखो आपको एटलीस्ट 20 से 25 मिनट के लिए फीड कराना बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरा चीज़, बच्चे को हर दो घंटे में फीड कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तीसरा चीज़, अगर आपका बच्चा उठता भी नहीं है तो फिर भी आपको बच्चे को उठा के फीड कराना बहुत ज़रूरी है। ये आपको डॉक्टर ने कभी बोला। ये सब जो गाइडेंस पॉइंट्स है ये यूजुअली पहले पाँच दिन, दस दिन, बारह दिन में होता है, because this is the duration जब भी आपका breastfeeding सेट हो रहा है, अभी तक आप भी सेट हो रहे हो। आपका मिल्क सप्लाई बढ़ाने के लिए डॉक्टर को आपको ये कहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर बच्चा सोया हुआ भी है तो बच्चे को उठा के ऑफन फीड कराओ। कई बार लैचिंग सेट नहीं होता है तो डॉक्टर आपको बोलते हैं एटलीस्ट बीस पच्चीस मिनट के लिए फीड कराओ, बिकॉज आपका लैच अब तक सेट नहीं है। नेक्स्ट चीज़, फीड करने के लिए बच्चे के ये मसल्स का यूज़ होता है और बच्चों के ये मसल्स अब तक डेवलप नहीं होता। देन अगेन कि बाबा ठीक है आप बीस पच्चीस मिनट फीड कराओगे, बच्चा रुक रुक के फीड करता है, तो कई को लगता है मैंने पाँच मिनट फीड करवा दिया, नीचे रख दिया, बच्चा पीसफुल है, पंद्रह मिनट में तो बच्चा वापस दूध मांगता है। इसका मतलब क्या? इसका मतलब कि वो पाँच मिनट में बच्चे का पेट नहीं भरा था। तो ऐसे बहुत सारे छोटे छोटे क्लूज है जो आप लोगों को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सिर्फ breastfeeding कराना is not everything. Breastfeeding करा के पीसफुली खुद का मदरहुड एंजॉय करना, दैट्स एवरीथिंग। शायद मैं ब्रेस्ट फीड कराती हूँ, मैं पाँच मिनट कराती हूँ, पंद्रह मिनट के बाद वापस पाँच मिनट कराती हूँ, बीस मिनट के बाद वापस पाँच दस मिनट कराती हूँ। When you will enjoy your motherhood. कल मुझे एक मम्मा ने बोला कि श्रेया मैं पौना घंटा फोर्टी फाइव मिनट्स फीड कराती हूँ, एक पंद्रह मिनट के बाद मेरा बच्चा सुसु पोटी करता है, पूरा लाल बूंद होने तक रोता है, मैं वापस आधा घंटा फीड कराती हूँ, वापस आधे घंटे के बाद वापस आधा घंटा फीड कराती हूँ, कुछ तो गलत हो रहा है।
अगर आप 24 घंटे में सिर्फ सुसु पॉटी breastfeeding ही कर रहे हो तो कुछ तो गलत हो रहा है। तो इस चीज़ की क्लैरिटी आप लोगों को होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए one step at a time पूरा प्रोसेस जानते हैं। फर्स्ट थिंग, बच्चे का टाइम ड्यूरेशन कितना होता है? Nobody can say that, it depends on your child. Actually it's a demand and supply, it's on demand breastfeeding. बच्चे का डिमांड जितना ज़्यादा है उतना सप्लाई बढ़ता है। से आपके बच्चे का डिमांड ज़्यादा है, आपका बच्चा हर एक घंटे बाद, डेढ़ घंटे बाद दूध मांग रहा है, करीब पंद्रह बीस पच्चीस मिनट के लिए आपका बच्चा बहुत अच्छे से दूध पीता है। ये आपका करीब एक डेढ़ महीने का शेड्यूल है। थोड़े दिनों के बाद सडनली आपको ऑब्जर्व होगा, श्रेया भी बच्चा बीस पच्चीस मिनट पीता ही नहीं है, पाँच मिनट दस मिनट पीता है, फिर वापस एक डेढ़ घंटे बाद पाँच मिनट दस मिनट पीता है। ये क्यों हो रहा है? 99% बच्चों के यहाँ का स्ट्रेंथ अभी बढ़ गया है और आपका मिल्क फ्लो भी बढ़ गया है, तो बच्चे का पाँच दस मिनट फटाफट फटाफट खींच के उनका पेट भरने जितना दूध हो जाता है। सो ये एक पॉसिबिलिटी हो सकता है। दूसरा पॉसिबिलिटी, कुछ लोग बोलते हैं कि मेरा बच्चा पहले भी पंद्रह बीस मिनट पीता था, अभी भी पंद्रह बीस मिनट पीता है, बट पहले मेरा बच्चा दो दो ढाई ढाई घंटे में पीता था, अभी मेरा बच्चा एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे में पीता है। क्या ये भी पॉसिबिलिटी है? हंड्रेड परसेंट। अगर आपके बच्चे का ग्रोथ स्पर्ट चल रहा है, माइलस्टोन चल रहा है, तो ये बहुत मेजर चीज़ है जो आपको ऑब्जर्व होगा कि कुछ कुछ बच्चे ऑफन breastfeeding के लिए मांगते हैं, बिकॉज तभी उनका बॉडी का फिजिकल मेंटल डेवलपमेंट हो रहा है, ग्रोथ स्पर्ट हो रहा है, तो बच्चा ऑफन feeding मांगता है। नेक्स्ट चेंज जो आप लोग ऑब्जर्व कर सकते हो, कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि आप बच्चे को पाँच मिनट दस मिनट के लिए पिला रहे हो, बच्चे को तुम लोग जैसे ही नीचे रख रहे हो बच्चा वापस जग रहा है, वापस दस पंद्रह मिनट के लिए पिला रहे हो, ये गलत है। तो आपको बच्चे को जगह रख के पिलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सी बेयर मिनिमम कितना भी हम लोग बोले on demand feeding, on demand feeding, फिर भी मिनिमम गैप ऑफ 45 मिनट्स दो फीड के बीच में रहता है, unless it's a cluster feeding. Yes, cluster feeding एक ऐसा फेज है जहाँ पे बच्चा चार पाँच घंटे सोया है, सो के जैसे ही बच्चा उठा तो बच्चा हर आधे घंटे में फीड मांग रहा है, हर आधे घंटे में फीड मांग रहा है, करीब एक दो घंटे के लिए, और फिर बच्चा नॉर्मल रूटीन हो गया। This is called as cluster feeding. ये पॉसिबिलिटी है। बट नॉर्मल रूटीन में जैसे feeding हो रहा है तो अगर बच्चे ने पंद्रह मिनट से लेके तीस मिनट के बीच में प्रॉपर लैचिंग के साथ अगर फीड किया है तो फिर मिनिमम गैप 45 मिनट्स का होना ही चाहिए। अगर उसे कम गैप में बच्चा बहुत रो रहा है तो फिर आपको चेक करना है क्या आपका लैचिंग सही हो रहा है। अगर लैचिंग गलत है तो उसके ऊपर काम करो। इनफैक्ट पिछले चार दिन में आई टेल यू, मेरे दो काउंसलिंग हुए उत्तर प्रदेश से, एक काउंसलिंग हुआ पूना में, एक काउंसलिंग हुआ मुंबई से, और मैं सभी मदर्स से कह रही थी कि एक एक घंटा बैठने में आपकी कमर तो जा रही है, बट बच्चे को उस क्वांटिटी में दूध ही नहीं मिल रहा है जिस क्वांटिटी में आप लोग एफर्ट डाल रहे हो। So better that you work on latching, Next thing, you have to work on your positioning. जैसे एक मम्मा बच्चे को आधा घंटे हाथ में लेके फीड करा रही है, नीचे पिलो कुछ नहीं है, बिकॉज स्टिचेस में दर्द है तो पिलो नहीं रख पा रही है। अभी मुझे सोच, अगर माँ ऐसे पिला रही है, तीन साढ़े तीन किलो का बच्चा, आप आधा घंटा ऐसे स्टडी लेके बैठ सकते हो? हिलेगा, थोड़ा सा नीचे ऊपर हो गए, बच्चा थोड़ा सा नीचे जाएगा। अभी इस सारे चक्कर में निपल को वुंड होने की पॉसिबिलिटीज है, बच्चे का जो लैच है जो प्रॉपरली सेट है वो ऊपर नीचे होने की पॉसिबिलिटी है। तो well supported proper breast feeding position आपको चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लास्टली आपको ब्रेस्ट फीडिंग मदर का प्रॉपर डाइट चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि उसका मिल्क फ्लो सफिशिएंट और अच्छे से आ रहा है कि नहीं। इन सब चीज़ों के लिए आपको कोई लैक्टेशन एक्सपर्ट हेल्प कर सकता है, जैसे कि मैं अभी इन सब लोगों को हेल्प कर रही हूँ, ये चीज़ करेक्ट करो, अगर ये चीज़ काम नहीं करता है ओके मुझे मैसेज करो, कल हम लोग ये चीज़ करेक्ट करेंगे, हम लोग ये चीज़ करेक्ट करेंगे। सो ऐसे धीरे धीरे कर करके you will have to get things right. तो ऑफन फीडिंग इज ओके, किसी का बच्चा दो घंटे बाद पीता है और आपका बच्चा एक घंटे बाद मांगता है, that's okay, that can be the requirement, that can be the possibility. But हर आधे आधे घंटे में, हर आधे पौने घंटे के लिए बच्चा दूध मांग रहा है, फिर भी बच्चा क्रैंकी है, it doesn't make sense. So you have to observe that. Next thing जो आप लोगों को ऑब्जर्व करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, शायद ऐसी पॉसिबिलिटी है क्या कि मेरा बच्चा सिर्फ पाँच दस मिनट के लिए दूध पीता है और फिर एक डेढ़ घंटा मेरा बच्चा पीसफुल होता है, फिर पाँच दस मिनट के लिए दूध पीता है, तो क्या मुझे फोर्स कर करके बच्चे को एक्स्ट्रा दूध पिलाना चाहिए? नहीं पिलाना। फोर्स करके बच्चे को एक्स्ट्रा दूध पिलाने में कोई मतलब होगा नहीं, पूरा सिचुएशन क्रैंकी हो जाएगा। अगर आपका बच्चा दूध पीने के बाद कंटेंटेड है, पीसफुल है, आपके बच्चे का वेट गेन प्रॉपरली हो रहा है। So on an average breast feeding बच्चों का हम लोग बोलते हैं बर्थ के पंद्रह दिन के बाद हर हफ्ते का सौ ग्राम वेट गेन होना चाहिए एटलीस्ट। तो अगर उतना वेट गेन बच्चे का अचीव हो रहा है। नेक्स्ट थिंग, नेक्स्ट थिंग, बच्चे का क्या सूसू काउंट सही है। बच्चे को सूसू एकदम मिनिमम से मिनिमम भी आप लोग गिनोगे तो पाँच से छः और उससे ऊपर ही सुसु होना चाहिए। दो सुसु हो रहा है, तीन सुसु हो रहा है, सुसु बहुत ही कम हो रहा है, it's a matter of worry for us, it's a sign of dehydration. तो मिनिमम पाँच छः से ऊपर, सो आइडियली अगर आप बहुत ब्रॉडर टाइम फ्रेम मेरे साथ जाना तो पाँच से दस के बीच में बच्चे को सुसु होना चाहिए मिनिमम। तो ये आपको बताता है कि पाँच मिनट के फीड के बाद भी अगर मेरे बच्चे को प्रॉपर सुसु हो रहा है, वेट गेन है, बाकी सारे क्राइटेरियाज क्लियर है, इट्स ओके, क्या फ़र्क पड़ता है। और कुछ कुछ बच्चे अगर आधे घंटे भी ले लेते हैं, इट्स ओके, बट ये जो क्राइटेरियाज है आगे के वो फुलफिल होने चाहिए। आधे घंटे बाद भी मेरा बच्चा पौने घंटे से लेकर एक घंटे के लिए पीसफुल है।
रिकरेंट अगर रिकरेंटली अगर बच्चा इरिटेटेड है तो फिर yes, the way I said the latch, position, milk flow, ये चीज़ें आप लोगों को चेक करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपसे नहीं हो पा रहा है प्लीज़ आपके आसपास लैक्टेशन एक्सपर्ट ढूंढो। अगर आपको मुझसे बात करनी है तो मुझसे बात करो, but it's very very important for all of you to check on this. Next thing, Shreya, बहुत सारे लोग ऐसा बोलते हैं कि अगर आपका बच्चा रो रहा है मतलब बच्चे को वापस दूध पिलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नहीं, जब भी हम लोग बोलते हैं breastfeeding time duration, तो breastfeeding time duration में आप एक समय कितना देर दूध पिलाते हो और कितनी देर के बाद दूसरी वक्त दूध पिलाते हो, ये दोनों भी चीज़ें आ जाती है। बच्चा हर बार दूध के लिए नहीं रोता है, बच्चा कई बार रोता है जस्ट माँ की याद आ रही है, जस्ट माँ के चेस्ट के पास जाना है, जस्ट खेलने के लिए, बच्चा बोर हो रहा है, बच्चा खुद का आवाज़ एक्सप्लोर कर रहा है। किसी भी बच्चे को किसी भी हालत में ऐसा नहीं लगना चाहिए कि मेरे parents तो सिर्फ सुसु पॉटी feeding, सुसु पॉटी feeding, और parents बोले मेरा बच्चा और कुछ करता ही नहीं है। आपने बच्चे को बताया कि और कुछ पॉसिबिलिटी भी है लाइफ में। लोग इतना दूध पिलाते हैं कि बच्चा सो जाना, सोया नहीं मतलब बच्चा भूखा है, बच्चा रो रहा है मतलब बच्चा भूखा है। It's always not like that. Lot of kids cry before सुसु, lot of kids cry before potty, lot of kids cry अगर कोई इलनेस है, कुछ अंदर दुख रहा है, तो ऑब्वियसली उनके पास उनका खुद का लैंग्वेज तो है नहीं, तो रोना ही उनका लैंग्वेज है। तो हर बार बच्चा क्राई कर रहा है इसलिए breastfeeding का टाइम ड्यूरेशन चेंज करना is not a good idea. थोड़ा सा दिल थोड़ा सा दिमाग कॉम्बिनेशन यूज करो। Last but not the least, Shreya बच्चे ने सुसु किया पॉटी किया तो क्या हम लोग को breastfeeding का टाइम ड्यूरेशन बढ़ाना चाहिए, कम करना चाहिए, गैप कम करना चाहिए, एनीथिंग लाइक दैट? नो। ये बहुत पुराना कहावत है कि सुसु किया तो, तो बच्चा भूखा हो जाता है, तो आपको वापस फीड कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। No, it's not like that. Usually हम लोग बोलते हैं बहुत unusual urination and too much of frequent urination which is not okay for child in routine basis, या सुसु की जगह पे रेडनेस होना, सुसु की जगह में कोई तकलीफ होना, तो फिर आपको डॉक्टर के पास जाना बहुत ज़रूरी है। अगर रूटीनली बच्चा जैसे सुसु breastfeeding पॉटी मैनेज कर रहा है वैसे अगर चल रहा है तो ये गलत है कि हर सुसु के बाद ब्रेस्ट फीड कराना बहुत ज़रूरी है। सोचो आपके बच्चे ने एक घंटे में दो बार सुसु किया तो, तो आप दो बार आधे आधे घंटे के लिए वापस लेके ब्रेस्ट फीड कराओगे। सुसु करने के बाद बच्चा क्यों रोता है? माइट बी गीलेपन क्यों ऐसे रो रहा है? क्लीन कर दो, साफ कर दो, बच्चे को लेके थोड़ा सा घूमो, थोड़ा सा एक्टिविटीज़ करो, बहुत सारे एक्टिविटीज़ आप लोग बच्चों के साथ कर सकते हो एंड एंटरटेन योर चाइल्ड। सबसे लास्ट पॉइंट जो breastfeeding time duration को लेके आपको याद रखना है, हर बार breastfeeding होने के बाद करीब पाँच से दस मिनट के लिए mothers you should lie down. अगर आप नए नए मम्मा हो तो बैक को रेस्ट करो और तभी खुद से बात करो।
क्या क्या बातें बहुत ब्रिलियंट चल रही है आपकी लाइफ में, आपके बच्चों के साथ। क्यों श्रेया? बिकॉज यूजुअली हर मम्मा के लिए sleeping is a struggle, feeding अब तक सेट हो रहा है, अब तक माउशी, नहाना, बच्चे को क्या चीज़ पसंद आ रहा है, क्या चीज़ नहीं पसंद आ रहा है, अब तक पता नहीं है। तो इस सब कन्फ्यूजन में क्या हो जाता है कि हम बच्चे के साथ वो फेस एंजॉय करना भूल जाते हैं। और लाइफ का फंडा बहुत सिंपल है, आप जिस चीज़ के बारे में ज़्यादा सोचते हो वो आपके साथ रिपीट टेलीकास्ट में होता है। तो पूरे दिन आप यही सोच रहे हो पेट भरा कि नहीं भरा, feeding ठीक है कि नहीं हो रहा है, बच्चा पीसफुल है कि नहीं है, तो ये चीज़ रिपीट टेलीकास्ट में। So better that you close your eyes, wow I think feeding is getting set, बच्चे का वेट गेन भी बहुत अच्छे से हो रहा है, I am happy being a mother, I think I am doing really nice. So ये जो आँख बंद करके बात करोगे ये आपको वैसी चीज़ें अट्रैक्ट करेगा लाइफ में। Breastfeeding mothers, be happy, be peaceful, don't worry. Breastfeeding time duration define नहीं करता है आपके बच्चे का पेट भरा है कि नहीं भरा है। आपके बच्चे की तीन चार चीज़ें डिफाइन करती है कि बच्चा अगर पीसफुल है तो टाइम ड्यूरेशन डजेंट मैटर। ओके, बस इन चीज़ों का ध्यान रखो और अपना breastfeeding का जर्नी पीसफुल बनाओ। अगर आपके वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करके हम लोग को ज़रूर बताना क्या इस नॉलेज का आपको कोई फ़ायदा हुआ। Have a great time, take care and bye.